हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे नए क्लास में। आज हम लेकर आए हैं ट्वेल्थ वालों के लिए Chemistry में Most important reactions. आज की क्लास में जैसा कि हमने कल आपसे कहा भी था कि यहाँ पर अगले क्लास में आपको Reactions मिलेंगी Chemistry की। आपके इस क्लास को देखने के बाद 10 नंबर पक्के हो जाएँगे, ये पूरी गारंटी है, क्योंकि जो लॉन्ग में आपका क्वेश्चन आता है हर साल आपके एग्जाम में पूछा जाता है कि कैसे प्राप्त करेंगे और क्या होता है जबकि इसमें केवल आपको केमिकल रिएक्शन ही देनी होती है, ठीक है। तो ये पाँच नंबर पाँच नंबर में आता है क्या होता है जबकि, और पाँच नंबर में आता है कैसे प्राप्त करेंगे, यानी कि कुल मिलाकर दस नंबर आपके पक्के हो जाएँगे अगर आप ये सारी Reactions की अच्छे से प्रैक्टिस कर लेते हैं तब। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सारी ही Reactions आज की क्लास की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा और कोई भी डाउट हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली आज की रिएक्शन है हमारी फॉर्मेल्डिहाइड की अमोनिया से क्रिया। यहाँ पर देखिए फॉर्मेल्डिहाइड की अमोनिया से क्रिया लिखकर आए या मेथेनल की अमोनिया से क्रिया लिखकर आए, बात एक ही है, ठीक है। फॉर्मेल्डिहाइड का मतलब भी एच सी एच ओ होता है और मेथेनल का मतलब भी एच सी एच ओ ही होता है। काफ़ी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो एक चीज़ की देखिए केमिकल नेम भी होता है और एक IUPAC name भी होता है, तो दो नाम है अलग अलग, लेकिन जो उसका फॉर्मूला है वो सेम ही रहेगा, ठीक है। तो आप इस चीज़ को याद रखें, चाहे मेथेनल लिख कर आए या फॉर्मेल्डिहाइड लिख कर आए, दोनों ही बातें एक ही हैं। अगर आप जब फॉर्मेल्डिहाइड की अमोनिया से क्रिया करवाते हैं तो क्या बनता है, यूरोट्रोपिन बनता है। बहुत बार ये रिएक्शन पूछी गई है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या रिएक्शन है, देखिए फॉर्मेल्डिहाइड का मतलब है एच सी एच ओ और अमोनिया का मतलब है एन एच थ्री, ठीक है। जब ये दोनों मिलते हैं तो क्या बनाते हैं, यूरोट्रोपिन। यूरोट्रोपिन का फॉर्मूला याद कर लीजिए, क्या होता है, C H C H two का होल ऑफ सिक्स और बाहर एन फोर, ठीक है। तो ये क्या होता है, यूरोट्रोपिन, ठीक है। और फिर हमने यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिक्स एच टू ओ। अब यहाँ पर देखिए मेन प्रोडक्ट हमारा क्या है, यूरोट्रोपिन है, तो इसके ऊपर छोटा सा हमने स्टार बना दिया इस तरीके से। ये क्या बताता है, ये देखिए एक स्टैंडर्ड होता है रिएक्शन लिखने का। जब आप आपकी कॉपी एग्जामिनर चेक करेगा तो उसको भी अच्छा लगेगा देखकर कि बच्चे को हाँ कुछ तो आता है। तो आप जब भी रिएक्शन लिखे उसका जो मेन प्रोडक्ट होता है उस पर आप छोटा सा इस तरीके से स्टार बना दीजिए ताकि पता चल सके कि इस रिएक्शन का ये मेन प्रोडक्ट है। तो I hope समझ में आ गया होगा। फिर बैलेंसिंग को पूरा करने के लिए यहाँ पर सिक्स लगा दिया, फोर लगा दिया, सिक्स लगा दिया। अब ये आपको कैसे याद रहेगा, चलो ये तो आपको याद है कि फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मूला क्या होता है, अमोनिया का फॉर्मूला क्या होता है, यूरोट्रोपिन का फॉर्मूला क्या होता है, लेकिन अब हम ये कैसे याद रखें कि कहाँ पर छः लगेगा, चार लगेगा, दो लगेगा, तीन लगेगा। तो आपके लिए ये ट्रिक है भैया, ये आपको कब याद होगा, जब आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। एक ही रिएक्शन को आप कई बार लिखते जाइए, लिखते जाइए, लिखते जाइए, तो ये एक प्रैक्टिस में आ जाता है। प्रैक्टिस में अब आपके दिमाग में आपकी पेन खुद आप खुद अपने आप से चलने लगेगा कि हाँ यहाँ पर सिक्स लगेगा, यहाँ पर फोर लगेगा, इस तरीके से। रिएक्शन कभी भी रटी नहीं जाती है, इनकी प्रैक्टिस करी जाती है। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तभी आप रिएक्शन कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते हैं। तो अभी कुछ ही दिन बचे हुए हैं आपकी यूपी बोर्ड एग्जाम आने में, पाँच ही दिन है। तो आपको क्या करना है, अगर आपकी Chemistry में रिएक्शंस नहीं तैयार हैं तो आपको जितनी आज की क्लास में बता रहे हैं वो आपको अच्छे से, अगर एक भाष एक लाइन में कहें तो आपको घोल के पी लेनी है। कैसे लेनी है, हाँ, आपको प्रैक्टिस करते रहना है, दिन भर प्रैक्टिस कर रही है रिएक्शन की, हंड्रेड एंड वन परसेंट आपकी रिएक्शंस इन्हीं में से आएंगी। और जब आपका एग्जाम हो जाए तो कमेंट करके बताइएगा आपका एग्जाम कैसा हुआ और रिएक्शंस आपकी इसमें से फंसी या नहीं फंसी। अब देखिए अगली जो रिएक्शन है वो है हमारी फॉर्मेल्डिहाइड की कॉस्टिक सोडा से क्रिया। जब ये क्रिया करता है तो क्या बनाता है, मेथिल अल्कोहल। ये देखिए यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड है, कॉस्टिक सोडा यानी कि NaOH, और ये देखिए मेथिल अल्कोहल, ये मेन प्रोडक्ट था, तो इसके ऊपर क्या बना दिया, स्टार बना दिया। और ये जो पूरी रिएक्शन है ये कैनिजारो अभिक्रिया भी है, यानी कि Name reaction भी है। ये हमेशा याद रखिए, जो क्वेश्चन आता है कैसे प्राप्त करेंगे और क्या होता है जबकि वाला, इसमें अधिकतर जो रिएक्शंस होती हैं वो Name reaction वाली होती हैं और या तो किसी कंपाउंड की प्रयोगशाला विधि या औद्योगिक विधि होती है। तो आप ये भी एक दिमाग में बात लेकर चले कि आपको कोई भी कंपाउंड आप पढ़ रहे हैं तो आप उसमें जो उसकी प्रयोगशाला विधि है और साथ में जो उसकी औद्योगिक विधि है वो आप बिल्कुल भी ना छोड़ें। उसके बाद देखिए आप अगली रिएक्शन है यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड की फेलिंग विलयन से। अब सभी जानते हैं जब भी फेलिंग विलयन क्रिया करता है यानी कि टू सी ओ क्रिया करता है तो हमेशा क्या बनता है, सी ओ टू ओ का लाल अवक्षेप बनता है, चाहे ये किसी से भी रिएक्शन करे, मेन प्रोडक्ट हमारा यही होता है। तो जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड ने टू सी ओ ओ यानी कि फेलिंग विलयन से क्रिया करी और ये देखिए बन गया हमारा सी ओ टू ओ का लाल अवक्षेप यानी कि पी पी टी बन गया। इसी तरीके से जब ये टॉलन अभिकर्मक, ये देखिए हमेशा यही रहता है, फेलिंग विलयन होगा तो बनेगा सी ओ टू ओ का लाल अवक्षेप, और अगर टॉलन अभिकर्मक होता है तो हमेशा रजत दर्पण ही बनता है। बस आप फॉर्मूला याद रखिए, फेलिंग विलयन का क्या होता है, टू सी ओ ओ लगाते हैं, और अगर टॉलन अभिकर्मक की बात आ रही है तो ए जी टू ओ होता है। जब ये क्रिया करता है तो क्या बनता है, रजत दर्पण। रजत दर्पण का मतलब है टू ए जी, ठीक है। तो इस तरीके से दोनों ही रिएक्शन हो जाती है। और फिर उसके बाद ग्रिग्नॉड अभिकर्मक अगर क्रिया करेगा फॉर्मेल्डिहाइड से, ये भाई होता है ग्रिग्नॉड अभिकर्मक, ठीक है। तो ये करता है तो क्या बनाता है, एथिल अल्कोहल। ये किसकी प्रेजेंस में होता है, वाटर और ये जो हाइड्रोजन एच आयन की प्रेजेंस में ये क्रिया होती है।
इसी तरीके से कई सारी यहाँ पर Reactions हमने लिख रखी हैं, जैसा कि फॉर्मेल्डिहाइड की हाइड्रोजन साइनाइड से क्रिया, हाइड्रोजन का मतलब है एच, साइनाइड का मतलब है सी एन, यानी कि एच सी एन से जब ये क्रिया करेगा तो फॉर्मेल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन बनता है। तो कैसे बनाएंगे, यहाँ पर ये वाली देखिए चीज़ सेम है, यहाँ से एक बॉन्ड टूटेगा, ये वाला एच एक इसके संग जुड़ जाएगा और सी एन नीचे जुड़ जाएगा। कब, जब ये बॉन्ड टूटता है, ब्रेक होता है। फिर फॉर्मेल्डिहाइड जब बैकेलाइट से क्रिया करता है तो कुछ इस तरीके से रिएक्शन होती है, कई स्टेप्स में होती है। तो हमने यहाँ पर देखिए लिख दिया है, अ, presence of many steps. Okay, ये किसकी प्रेजेंस में होती है, मतलब ये बैकेलाइट कैसे बनता है, तो फिनॉल से क्रिया करता है फॉर्मेल्डिहाइड। तो ये कैसे क्रिया आएगी, आपको ऐसे लिखना होगा, या तो इस तरीके से आ जाएगा कि फॉर्मेल्डिहाइड की फिनॉल से क्रिया होती है तब क्या प्राप्त होगा, तो आपको ये बताना पड़ेगा। और इस तरीके से भी आ सकता है कि फॉर्मेल्डिहाइड से बैकेलाइट, तो यानी आपको फॉर्मेल्डिहाइड से बैकेलाइट बनाना होगा, तब आपको ये पता होना चाहिए कि बीच में आपको क्या जोड़े कि ये हमारा बन जाए, ठीक है। उसके बाद आगे लिखी हुई है, ये सारी फॉर्मेल्डिहाइड वाली हो गई हैं। अब हम बात करेंगे एसिटल्डिहाइड की। तो एसिटल्डिहाइड का मतलब होता है एथेनल। ये आयोडोफॉर्म से क्रिया करते हैं, ये तो हमारा कंपाउंड में भी पूरी Name reaction ही है हमारी, ठीक है। तो ये इस दो स्टेप्स में क्रिया होती है। ये देखिए, ये पूरी, ये देखिए ये वन स्टेप में क्रिया है। आप चाहें तो ये एक स्टेप में भी पूरी लिख सकते हैं। फिलहाल ज़्यादा अच्छा तरीका है यहाँ पर ये दो स्टेप्स में क्रिया लिखी हुई है, ठीक है। तो दो स्टेप्स में क्रिया लिखी हुई है, ये ज़्यादा अच्छा है, लेकिन आप अगर नहीं याद रख सकते हैं तो ये एक स्टेप वाली भी क्रिया यहाँ पर लिखी हुई है। इसमें क्या बना हुआ है हमारा, ये आयोडोफॉर्म ये है हमारा, देखिए स्टार बना हुआ है, इसका मतलब ये मेन प्रोडक्ट है। हमने क्या किया, ये एसिटल्डिहाइड था, ये डबल स्टेप रिएक्शन है, तो इसमें यहाँ पर जाकर क्या बन गया, आयोडोफॉर्म हमें प्राप्त हो गया। कैसे प्राप्त हुआ, तो किससे हमने रिएक्शन कराई इसकी, तो देखिए यहाँ पर एन ए ओ एच से क्रिया कराई और आई टू यानी आयोडीन से क्रिया कराने पर हमारा क्या प्राप्त होता है, आयोडोफॉर्म प्राप्त होता है। फिर ये देखिए यहाँ पर अभी हमने आपको बताया था फॉर्मेल्डिहाइड में टॉलेन अभिकर्मक क्या करेगा, वो रजत दर्पण प्राप्त करेगा, तो देखिए लिखी हुई है। फिर हाइड्रोजन साइनाइड वही एच सी एन क्रिया करेगा, तो ये देखिए दो तरीकों से लिखी जा सकती है। वहाँ पर क्या था, फॉर्मेल्डिहाइड कर रहा था, तो यहाँ पर नाम हो गया था उसका फॉर्मेल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन। यहाँ पर एसिटल्डिहाइड है तो उसका नाम क्या हो जाएगा, एसिटल्डिहाइड साइनोहाइड्रिन। यहाँ पर देखिए कुछ Reactions ऐसी हैं जो एक जैसी ही हैं, बस क्या है थोड़े थोड़े से उसके नाम चेंज हो गए हैं। अब यहाँ पर देखिए आप चाहे इस तरीके से लिखें या इस तरीके से, बात एक ही है। फिर यहाँ पर कॉस्टिक सोडा से अगर क्रिया करेगा एसिटल्डिहाइड तो क्या होगा, तो हमारा ये एल्डोल बनेगा। एल्डोल का मतलब क्या होता है भाई, इसमें एल्डिहाइड ग्रुप भी होगा, एल्डिहाइड ग्रुप का मतलब है सी एच ओ ग्रुप, और अल्कोहल ग्रुप भी होगा यानी कि ओ एच। जब ये दोनों आपस में होते हैं एक ही कंपाउंड में तो उसे कहते हैं एल्डोल। जैसा कि यहाँ पर ये देखिए जो बना हुआ है, यहाँ पर ओ एच ग्रुप है और यहाँ पर सी एच ओ ग्रुप है, यानी कि ये क्या पूरा है, इसका नाम हम पूरा कहेंगे एल्डोल। ओके, उसके बाद ये हमारी रिएक्शन जो है वो काम आ जाएगी। Name reaction एल्डोल संघनन अभिक्रिया हमने करा भी रखी है Name reaction एल्डोल संघनन अभिक्रिया, वहाँ पर भी ये कर सकते हैं आप। उसके बाद एसिटल्डिहाइड की सोडियम बाइकार्बोनेट से ये लिखी हुई है, फिर एसिड एसिटल्डिहाइड से आप एसीटोन कैसे बनाएँगे तो ये भी लिखी हुई है। यहाँ पर सारी रिएक्शंस यहाँ पर हैं ऑलमोस्ट जो कई बार एग्जाम में पूछी गई हैं। फिर टिशेनको अभिक्रिया आती है, ये आपका एस्टर में आपने पढ़ी होगी कंपाउंड में कि एसिटल्डिहाइड से एस्टर कैसे बनाए, तो ये टिशेनको अभिक्रिया है, ये लिखी हुई है। फिर क्लोरीनीकरण अभिक्रिया, ये भी हमारी Name reaction है। इसमें क्या होता है, आप एसिटल्डिहाइड से क्लोरल प्राप्त करते हैं, ये देखिए क्लोरल बना हुआ है। फिर एसिटल्डिहाइड से एसिटिक अम्ल कैसे प्राप्त होगा, तो ये लिखी हुई है। एसिटल्डिहाइड की सेमी कार्बोहाइड्रेट से क्रिया, तो ये पूरी लिखी हुई है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये सारी हम पढ़कर अब भी तो नहीं बता सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बड़ी वीडियो हो जाएगी। यहाँ पर जितनी भी सारी रिएक्शंस है, अभी हमने आपको फॉर्मेल्डिहाइड बता दी सारी, एसिटल्डिहाइड बता दी। अब देखिए यहाँ पर अब आई है एसीटोन। एसीटोन का मतलब है इसका IUPAC name होता है प्रोपेनोन। तो भाई एसीटोन का ये फॉर्मूला होता है, इसी में ये देखिए ये कई सारी रिएक्शंस लिखी हुई हैं। आपको ये सारे रिएक्शंस अच्छे से याद कर लेनी है। याद करने का मतलब है प्रैक्टिस कर लेनी है। कई बार प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी जो है कहीं पर भी मिस्टेक नहीं होगी, क्योंकि भाई रिएक्शन का यही होता है, अगर आपने थोड़ी सी भी रिएक्शन में टू थ्री की भी गलती कर दी है तो वो रिएक्शन काट दी जाती है। आप एक रिएक्शन लिखेंगे, मान लिया उसमें फॉर्मूला ये होता है एसिटल्डिहाइड का C H three C H O, आपने क्या लिख दिया C H two C H O, ठीक है। तो ये पूरी रिएक्शन आपकी कट कर दी जाएगी। क्यों? क्योंकि आपका फॉर्मूला ही गलत हो गया है। तो इसीलिए छोटी छोटी सी गलतियां बिल्कुल भी ना करें, आपकी जो भी रिएक्शन आ रही है उसको अच्छे से करके जाएं। फॉर्मूला तो आप बिल्कुल सही ही लिखे। उसके बाद देखिए ये सारी एसीटोन वाली हैं, एसीटोन से मेसिटिलीन कैसे प्राप्त करेंगे और तृतीयक ब्यूटिल अल्कोहल कैसे प्राप्त करेंगे, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा भी हुआ है कि अगर आता है एसीटोन से तृतीयक ब्यूटिल अल्कोहल या आता है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से तृतीयक अल्कोहल, तो आपको यही रिएक्शन लिखनी होगी। ये है हमारा ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, ये है हमारा एसीटोन, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको यही वाली रिएक्शन करनी होगी। उसके बाद लिखा हुआ है एसीटोन से एसिटामाइड कैसे बनाएंगे, एसीटोन से प्रोपेनॉल कैसे बनाएंगे, एसीटोन से क्लोरोफॉर्म कैसे बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है एसीटोन से एसीटोन हाइड्रेजोन कैसे बनाएंगे। तो आपको अगर देखिए रिएक्शन में ये तो फॉर्मूले तो पता ही होने चाहिए, बेसिक से होते हैं। प्रोपेनॉन का क्या होता है, प्रोपीन का क्या होता है, प्रोपेनॉल और एसीटोन जो है वो एक ही चीज़ है, IUPAC name होते हैं। इसके बाद लिखा हुआ एसीटोन को आप सोडियम हाइपोक्लोरेट के संग अगर गर्म करेंगे तो क्या बनेगा, तो क्लोरोफॉर्म बनता है। ये देखिए यहाँ पर स्टार बना हुआ है, इसका मतलब क्लोरोफॉर्म हमारा यही है। उसके बाद साइड एसीटोन की हाइड्रोक्सिल एमीन से क्रिया करते हैं तो क्या बनता है हमारा, एसीटोन ऑक्सिम बनता है। इसी तरीके से एक और रिएक्शन आती है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ग्लूकोज की, ठीक है। ग्लूकोज से ग्लूकोजाजोन, मतलब ग्लूकोज से ग्लूकोऑक्सिम बनाते हैं, तो वहाँ पर भी हम हाइड्रोक्सी हाइड्रोक्सिल एमीन से ही क्रिया कराते हैं, ठीक है।
उसके बाद ये देखिए, अब हमारी रिएक्शन आ गई है बेंजीन वाली। ये भाई फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया भी होती है। कौन सी? जब हम बेंजीन से एसिटोफिनॉन बनाते हैं तो इसी को हम फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया में भी यूज़ करते हैं। बेंजीन से बेंजोइक अम्ल है, फिर टीएनटी बनाते हैं, फिनो, बेंजीन से फिनॉल है, बेंजीन से डाइक्लोरो, डाईफेनिल ट्राइक्लोरोमेथेन, यानी कि अगर हम शॉर्ट में बोले इसको तो बेंजीन से डीडीटी कैसे बनाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रिएक्शन है। उसके बाद बेंजीन से पिक्रिक अम्ल यानी पी, यहाँ पर हो जाएगा हमारा टीएनपी, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और फिर उसके बाद एनिलीन कैसे बनाएंगे बेंजीन से, बेंजीन से क्लोरोबेंजीन, ये सारी फिर आ जाती है क्लोरोबेंजीन वाली। ये देखिए सारी डिटेल में लिखी हुई है, काफ़ी कहाँ पर मेहनत के बाद इसको बनाया गया है। ये सारी ही इंपॉर्टेंट रिएक्शंस है, इनको आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर ग्लूकोज वाली आ गई है, अभी हमने जो आपको बताया था ग्लूकोज से पी, ग्लूकोज के अगर आप पी सी एल फाइव से क्रिया करेंगे, अगर ग्लूकोज की रिएक्शन कोई भी आती है तो इसके अलावा और कोई भी नहीं आएगी। जितनी भी यहाँ पर रिएक्शन लिखी है मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यही आती है एग्जाम में, ठीक है। अगर इसके रासायनिक गुण आए ग्लूकोज के तो आप पी सी एल फाइव से क्रिया करा दीजिए, ब्रोमीन जल से क्रिया करा दीजिए, ठीक है। ग्लूकोज एक्रिक कैसे बनेगा ग्लूकोज से, तो भाई ये देखिए रिएक्शन लिखी हुई है, ग्लूकोज की सोडियम अमलगम से क्रिया करा दीजिए। अब यहाँ पर देखिए प्रैक्टिस आप करेंगे तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है कि ग्लूकोज से सॉर्बिटॉल प्राप्त करिए, तो भी आपको यही रिएक्शन लिखनी है। और अगर ऐसे आता है कि ग्लूकोज की सोडियम अमलगम से क्रिया करते हैं तो क्या प्राप्त होता है, तो आपको सॉर्बिटॉल लिखना पड़ जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिस करेंगे तभी ये आप काम कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। तो इसलिए बार बार कह रहे हैं कि प्रैक्टिस करके ज़रूर जाइएगा, रिएक्शन जो है आपके पूरे दस नंबर पक्के कराती हैं, तो रिएक्शन अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए ये सारी ग्लूकोज वाली रिएक्शन ही है, ग्लूकोज से ग्लूकोसाजोन, भैया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रिएक्शन है, बहुत बार एग्जाम में आती है कि ग्लूकोज से ग्लूकोसाजोन आप कैसे बनाएंगे। और ऐसी ये वाली भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ग्लूकोज से ग्लूकोसैक्रिक अम्ल। उसके बाद आगे हम चलें तो ग्लूकोज से ग्लूकोऑक्सिन, अभी हमने आपको बताया था ऊपर आया था एसीटोन से एसीटोऑक्सिन, ये आया था, वहां पर भी इससे क्रिया हुई थी। ऐसे ही हमने अभी आपको बताया कि ग्लूकोज से भी ग्लूकोऑक्सिन बनाते हैं तो वहां पर भी N H two O S से क्रिया करते हैं। ये रिएक्शन भी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद फेहलिंग विलियन, ये देखिए यहाँ पर भी वही चीज़ है, फेहलिंग विलियन और टॉलन अभिकर्मक, ये सबके संग क्रिया कर देता है और हमारे साथ क्या बनाता है, अगर फेलिंग विलियन है तो ये बनेगा पीपीटी, और यहाँ पर अगर हमारा टॉलन अभिकर्मक है तो रजत दर्पण प्राप्त होता है। तो फिलहाल हमने पूरे क्लास में आपको डिटेल में सबसे पहले हमने आपको फॉर्मेल्डिहाइड, उसके बाद एसीटल्डिहाइड, फिर उसके बाद हमने आपको प्रोपेनॉन यानी कि एसीटोन, और साथ में हमने आपको ग्लूकोज है और बेंजीन है, क्लोरोबेंजीन है, इससे रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शंस थी वो सारी ही हमने आज के क्लास में आपको बता दी है। आगे क्लास में आपको और भी कई सारी रिएक्शंस हम बता देंगे। फिलहाल इस क्लास में जितनी भी रिएक्शंस हैं वो very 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 most important है। इसमें से एक भी रिएक्शंस ऐसी नहीं है जो एग्जाम में नहीं आई हो। ये सारी रिएक्शंस आपको क्या करनी है, प्रैक्टिस कर लेनी है। प्रैक्टिस कैसे करेंगे, एक बार अच्छे से पहले आप नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में ये सारे Reactions को, और फिर उसके बाद प्रैक्टिस लगातार करते रहिए, करते रहिए, करते रहिए। एक ऐसा वक्त आएगा कि जब आपकी प्रैक्टिस जो है इतनी अच्छी हो जाएगी कि आपका पेन खुद ब खुद अपने आप चलने लगेगा, ठीक है। इसकी जो पीडीएफ है वो हम टेलीग्राम पर शेयर कर देंगे अभी ही, तो आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए, Depth Study सर्च करेंगे तो आ जाएगा। और Chemistry की जो प्लेलिस्ट है इसके न्यूमेरिकल की और जो थ्योरी के क्वेश्चन है वो हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो I hope पूरा क्लास आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं, और हाँ टेलीग्राम पर ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, इसकी पीडीएफ वहीं पर शेयर कर देंगे। अब इस क्लास में इतनी रखते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।